बाई राजस्थान के अंदर गर्मी इतनी ज्यादा बढ़ती है कि ये कूलर भी फेल हो जाते है तो पिछली वीडियो के अंदर हमने ड्राइ आइस को उबलते हुए पानी के अंदर डाल दिया तो फिर जो हुआ वो यकीनन देखने लागता तो गई जर उस वीडियो को देख कूलर के अंदर डाल दो और फिर देखो कि हमारे जो कूलर है वो किस तरीके की हवा हमें देता है पहले क्या करते है पहले राइच को च्छोटे ड्मडों में तोड लेते हैं ताकि ताकि इसे कूलर केंदर डालने में आसानी रहे एक बार फिर से बतादू जो ड्राइ आईस है वो नॉर्मल आईस से काफी ज्यादा ठंडी होती है करीब करीब माइनस 80 डिग्री सेल्सियस तक और इसे हम अतोड़े से भी तोड़ सकते हैं तोड़ना शुरू करते हैं हमारे तो खून में ही टाइटेनियम है आप ऐसा फच्पी घर पे करने की कोशिश मत कीजिएगा तो आप देख सकते हैं कि हम ने सिंपली हमारी ड्राइ इस को बारिक बारिक टुकडों के अंदर तोड़ लिया है अब अब आप शुरू की पतेली का क्या हाल हो गा है नीचे घस कैसे जूलर के factor के इस को लगा दियो आप दो यह सह जैसा ही में द्राइअस डालो न इसको लगा दियू वो जो तेरी लगा लगा जल्दी लगा ओमाइग गॉड़ को चलो पटावट से कूलर चलाते है ठीक है एक दो तिन वो तेरी वो तेरी निरा ओमाइग गॉड़ को तेरी लगा सकते हैं कि जो हवा है वो कि इतनी ज्यादा थंडी होगी भाई ये सी फेल है ओ सही में यार देखो ओसम यार और में कूलर को बंद करता हूं तो बंदर ड्राय है इस तेखो कैसी आती है मैं थोड़ा सा फूक मारके आपको दिखाता हूं कि पानी का हलकी है ना देखो ड्राय इस किस तरीके से उबल रही है देखो यहाँ पर जमी हुए है गाइस कूलर का पानी देखते हैं कूलर इतने जादा थंड़ा हो गया है कि बहुत थंड़ा हो गया है देखो ओसम यार आपका सवाल था जवाब मुझे मिल गया मैं आपको बताता हूं कि जी हाँ डेफिनेटली अगर अगर अपन कूलर के अंदर ड्राय आइस डालते है न नमबर तो हमारा पूलर डेफिनेटली अचेश्वह बन गया है लेकिन यहां पे छोटी सी दिक्कत है बंद ओजा यहां पर इक छोटी सी दिक्कत है इसका पर्मानेंटली नहीं चला सकते हैं क्योंकि ड्राय इसका असर रहता है तब तक यह ठंडी हवाद देता है जैसे ड् तो पूरा रूम कार्बंडाय उक्साइड से भर जाएगा ऑक्सीजन की कमी के कारण हमें सांस लेने में दिक्कत भी हो सकती है इसलिए आप ऐसा खुछ भी कहीं पर भी ट्राइ मत कीजिए बाकी मैंना आपको बता दिया आपका जो सवाल ता उसका जवाब दे दिया तो आई ह आपको